लेखांकन की मूल बातें वित्तिय लेंदेन को दर्ज, संक्षेपित, विशलेशित और रिपोर्ट करने की प्रक्रिया से संबंधित होती हैं। इसे सरल शब्दों में कहें, तो लेखांकन एक व्यवसाय की वित्तिय स्थिती को समझने और नियंत्रित करने का माध्यम है। यहां कुछ मुख्य बिंदूओं का उल लेख है। नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे लेखा बही लेखन के बारे में, जिसे अंग्रेजी में बुक किपिंग कहते हैं, यह व्यवसाय के वित्तिय रिकॉर्ड्स को व्यवस्थित और सटीक रखने की प्रक्रिया है। लेखा बही लेखन व्यवसाई की वित्तिय स्थिती को समझने और नियंत्रित करने का महत्वफूर्ण हिस्सा है यह व्यवसाई को उसकी आय, खर्च, लाब और हानी का स्पष्ट चित्र देता है चलिए, लेखा बही लेखन के मुख्य तत्वों पर एक नजर डालते हैं एक, लेखा बही, लेजर, सभी वित्तिय लेंदेन को दर्ज करने की जगा यह विभिन्न खातों में लेंदेन को व्यवस्थित करता है दूसरा, पत्रक, जर्नल, लेंदेन का प्रारंभिक रिकॉर्ड यहां से जानकारी लेखा बही में स्थानांतरित की जाती है तीसरा, आय और खर्च पत्रक, Income and Expense Sheets यह पत्रक व्यवसाय की आय और खर्चों को दर्ज करते हैं और लाब और हानी का विशलेशन करने में मदद करते हैं लेखा बही लेखन के कई फायदे हैं पहला, वित्तीय स्थिती की स्पष्टता व्यवसाय की वित्तीय स्थिती का सटीक आकलन दूसरा, कराधान में सहायता सटीक रिकॉर्ड्स कराधान प्रक्रिया को सरल बनाते हैं तीसरा व्यवसाइक निर्णय सटीक डेटा पर आधारित व्यवसाइक निर्णय लेने में मदद शीरशक लेखा नियम अब हम लेखा नियमों के बारे में जानेंगे जो व्यवसाय की वित्तिय जानकारी को दर्ज करने, संक्षेपित करने और रिपोर्ट करने में मदद करते हैं लेखा नियमों का पालन करने से वित्तिय विवरण सठीक और विश्वसनिय बनते हैं लेखा नियम व्यवसाई की वित्ती अस्थिती को समझने और नियंत्रित करने का आधार है इन नियमों के बिना वित्ती अविवरण, गलत और भ्रामक हो सकते हैं चलिए लेखा नियमों के मुख्य बिंदूओं पर नजर डालते हैं चलिए लेखा नियमों के मुख्य सिद्धान्तों पर एक नजर डालते हैं पहला लेखांकन की दुविधा, ड्यूल एस्पेक्ट प्रिंसिपल प्रत्यक लेन देन के दो पहलू होते हैं एक डेबिट और एक क्रेडिट उदाहरन, यदि आपने एक हजार रुपे का माल बेचा तो आपके बैंक खाते में एक हजार रुपे जमा होंगे और माल खाता एक हजार रुपे घटेगा दूसरा, व्यवसाय इकाई अवधारणा, बिजनस एंटिटी कॉंसेप्ट व्यवसाय और उसके मालिक को अलग-अलग इकाईयां माना जाता है उदाहरन, व्यवसाय के लेन देन मालिक के व्यक्तिकत खाते में दर्ज नहीं होते तीसरा, जारिता अवधारणा, गोइंग कंसर्न कॉंसेप्ट व्यवसाय अनिश्चित काल के लिए जारी रहेगा उदाहरन भविश्य के खर्चों और आयका लेखा जोखा करते समय इस सिध्धान्त का पालन किया जाता है चौथा, मूल्यांकन आधार, कॉस्ट कंसेप्ट संपत्यों को उनकी अधिग्रहन कीमत पर ही दर्च किया जाता है उदाहरन, एक मशीन की कीमत एक लाख रुपिय है तो उसे उसी कीमत पर दर्च किया जाएगा चाहे उसका बाजार मूल्य बदल जाए पांचवान, मिलान सिध्धान्त, मैचिंग प्रिंसिपल खर्चों को उसी अधि में दर्च किया जाना चाहिए जिस अधि में वे आय से मेल खाते हैं उदाहरन, यदि आपने इस महा के अंत में वेतन दिया तो इसे इसी महा की आय से मिलाना होगा और अंत में आय सिध्धान्त, रेविन्यू रेकगनिशन प्रिंसिपल आय को तभी दर्च किया जाता है जब इसे अर्जित किया जाता है उदाहरन, आपने सेवाएं दी लेकिन भुर्टान बाद में मिला तो आय उसी समय दर्च होगी जब सेवाएं दी गए लेखा नियमों के कई फायदे हैं वित्तीय स्थिती की स्पष्टता व्यवसाय की वित्तीय स्थिती का सटीक आकलन कराधान में सहायता सटीक रिकॉर्ड्स कराधान प्रक्रिया को सरल बनाते हैं व्यवसायक निर्णय सटीक डेटा पर आधारित व्यवसायक निर्णय लेने में मदद वित्तिय विवरन जो किसी भी व्यवसाय की वित्तिय स्थिती को समझने के लिए महत्वपूर्ण होते हैं वित्तिय विवरन व्यवसाय की वित्तिय स्थिती प्रदर्शन और नकदी प्रवाह का सारांश प्रदान करते हैं ये विवरण न केवल व्यवसाय मालिकों के लिए बलकि निवेशकों, लेंदारों और अन्य हित धारकों के लिए भी महत्वपूर्ण होते हैं वित्तिय विवरणों के प्रकार चलिए वित्तिय विवरणों के मुख्य प्रकारों पर एक नजर डालते हैं पहला है तुलन पत्र, बैलन्स शीट. यह व्यवसाय की संपत्तियों, दायत्वों और स्वामित्व की स्थिति को दर्शाता है. उदाहरण के लिए संपत्तियां, नकद, बैंक बैलन्स, उपकरण, दायत्व रन, बकाया बिल, स्वामित्व मालिक की पूंजी दूसरा है आय इंकम स्टेट्मेंट यह व्यवसाय की आय और खर्चों का सारांश प्रस्तुत करता है, जिससे शुद्ध लाभ या हानी का पता चलता है. उदाहरण के लिए आय माल की बिक्री, सेवाओं से आय, खर्च वेतन, किराया, विज्यापन, खर्च, शुद्ध लाभ, आय माइनस खर्च तीसरा है नकदी प्रवाह विवरण, कैश फ्लो स्टेट्मेंट, यह नकद के आने और जाने का विवरण प्रस्तुत करता है, उदाहरण के लिए संचालन से नकदी प्रवाह ग्राहकों से प्राप्त नकद, निवेश से नकदी प्रवाह संपत्तियों की खरीद और वित्त पोशन से नकदी प्रवाह, रन प्राप्ति और चुकाउती वित्तियस्थिती की सपश्टता व्यवसाई की वित्तियस्थिती का सटीक आकलन निवेश निवेशकों को व्यवसाई के प्रदर्शन के आधार पर निर्णै लेने में मदद Credit rating लेंदारों को व्यवसाय की credit rating का मूल्यांकन करने में मदद वित्तिय योजना, व्यवसाय करणमीतियों और योजनाओं को निर्धारित करने में सहायता उन शीर्षक लेखा परीक्षण की प्रक्रिया और महत्वर, शांत और सजीव बैक्ग्राउंड संगीत के साथ एक कार्यालय का द्रिश्य दिखाएं जिसमें एक लेखा परीक्षण दस्तावेजों की जाँच कर रहा है परीक्षण और महत्वर, लेखा परीक्षण वित्तिय लेंदेन की जाँच और सत्यापन की प्रक्रिया है इसका उद्देश्य वित्तिय विवरणों की सटीक्ता और पारदर्शिता सुनिश्चित करना है जिससे हितधारकों का विश्वास बना रहे लेखा परीक्षण की प्रकार चलिए लेखा परीक्षण के विभिन्य प्रकारों पर एक नजर डालते हैं पहला आंतरिक लेखा परीक्षण, इंटर्नल ऑडिट इसे संगठन के अंदर किया जाता है और इसका उद्देश्य आंतरिक नियंत्रन प्रणाली की जाँच करना होता है उदाहरन, कम्पनी के आंतरिक नियंत्रन और प्रक्रियाओं की समीक्षा दूसरा, बाहरी लेखा परीक्षण, External Audit इसे बाहरी स्वतंत्र लेखा परीक्षकों द्वारा किया जाता है और इसका उद्देश्य वित्तिय विवरणों की स्वतंत्र समीक्षा करना होता है उदाहरन, कम्पनी के वार्षिक वित्तिय विवरणों का बाहरी on it तीसरा, कर लेखा परीक्षन, टैक्स ओडिट यह कर अधिकारियों द्वारा किया जाता है और इसका उद्देश शिकर अनुपालन सुनिश्चित करना होता है उदाहरण, कम्पनी के कर रिटर्न और उससे संबंधित दस्तावेजों की समीक्षा लेखा परीक्षन के फायदे, लेखा परीक्षन के कई फायदे हैं वित्तिय सटीक्ता, वित्तिय विवरणों की सटीक्ता सुनिश्चित होती है अनुपालन सुनिश्चित्ता, कानूनी और नियामक अनुपालन की जाँच होती है विश्वसनियता, बढ़ाना, हितधारकों का विश्वास बढ़ता है सुधार के अवसर, आंतरिक नियंतरण और प्रक्रियाओं में सुधार के अवसर मिलते हैं शीर्शक, टैक्सेशन की बुनियादी बातें, टैक्सेशन जो किसी भी व्यवसाय और व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण है टैक्सेशन का सही ज्यान होना वित्तिय प्रबंधन का एक आवश्यक हिस्सा है टैक्सेशन सरकार द्वारा लगाए गए करों को संग्रह करने की प्रक्रिया है जो सार्वजनिक सेवाओं और विकास कारियों के लिए वित्तपोशन का मुख्य स्रोध होता है टैक्सेशन का सही और समय पर भुगतान करना कानूनी रूप से अनिवार्य है चलिए, टैक्सेशन के मुख्य प्रकारों पर एक नजर डालते हैं एक, प्रत्यक्षकर, डिरेक्ट टैक्स, ये वह कर है जिसे सीधे व्यक्ति अव्यवसाय द्वारा सरकार को भुगतान किया जाता है उदाहरण आयकर, इंकम टैक्स, निगम कर, कॉपरेट टैक्स, दो, अप्रत्यक्षकर, इंडिरेक्ट टैक्स यह वह कर है जिसे बस्तुओं और सेवाओं पर लगाया जाता है और उप्भोकता द्वारा भुगतान किया जाता है उदाहरण बस्तु और सेवा कर GST, सीमा शुल्क, कस्टम ड्यूटी, तीन संपत्ति कर प्रॉपर्टी टैक्स यह कर संपत्ति के मूल्य पर आधारित होता है और संपत्ति मालिक द्वारा भुगतान किया जाता है उदाहरण, घूमिकर, लैंड टैक्स, भवनकर, बिल्डिंग टैक्स टैक्सेशन के कई फायदे हैं वित्तिय अनुशासन टैक्सेशन से वित्तिय अनुशासन का पालन होता है सामाजिक विकास टैक्स के माध्यम से सरकार सार्वजनिक सेवाओं और बुनियादी धांचे का विकास करती है कानूनी अनुपालन समय पर टैक्स भुगतान से कानूनी परेशानी से बचा जा सकता है टैक्स लाब सही टैक्स योजना से टैक्स बचत की जा सकती है लाब और हानी विवरण, Profit and Loss Statement के बारे में जो किसी भी व्यवसाय की वित्तिय स्थिती को समझने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है लाब और हानी विवरण, जिसे आय विवरण, Income Statement भी कहते हैं व्यवसाय की आय और खर्चों का सारांश प्रस्तुत करता है यह विवरण व्यवसाय के संचालन की सफलता या असफलता को मापने में मदद करता है चलिए, लाब और हानी विवरण के मुख्य तत्वों पर एक नज़र डालते हैं पहला, राजस्व, Revenue यह व्यवसाय द्वारा अरजित कुल आय होती है उदाहरण उत्पादों की विक्री सेवाओं से आये दूसरा, खर्चे, Expenses यह व्यवसाय के संचालन में होने वाले कुल खर्च होते हैं उदाहरण, वेतन, किराया, विज्यापन खर्च, सामगरी की लागत तीसरा, संचालन लाब, Operating Profit यह राजस्व से संचालन खर्चों को घटाने के बाद बची हुई राशी होती है उदाहरण, राजस्व, संचालन खर्च, इक्वल साइन, संचालन लाब और अंत में, शुद्ध लाब, Net Profit यह कुल आय से कुल खर्चों को घटाने के बाद बची हुई राशी होती है उदाहरण कुल राजस्व कुल खर्च इक्वल साइन शुद्ध लाब लाब और हानी विवरण के कई फायदे हैं वित्तिय प्रदर्शन का मूल्यांकन यह व्यवसाय के वित्तिय प्रदर्शन को मापने में मदद करता है रणनीतिक निर्णय यह जानकारी व्यवसायक निर्णय लेने में सहायक होती है लाभ प्रदता का आकलन इससे व्यवसाई की लाभ प्रदता का सपश्ट चित्र मिलता है निवेशकों को जानकारी निवेशकों को व्यवसाई की वित्तिय स्थिती की जानकारी मिलती है हमने इस वीडियो में विभिन्न वित्तिय विशयों पर चर्चा की है जैसे लेखा नियम, वित्तिय विवरण, लेखा परीक्षण, टैक्सेशन और लाभ और हानी विवरण अब आईए इन सभी बिंदुओं के निशकर्ष पर एक नजर डालते हैं लेखा नियम व्यवसाय की वित्तिय पारदर्शिता और सटीकता को सुनिश्चित करते हैं लेखा परीक्षण व्यवसाय की वित्तिय सठीकता और पारदर्शिता की पुष्टी करता है नियमित अंडिट से आप न केवल कानूनी अनुपालन सुनिश्चित कर सकते हैं बलकि आंतरिक नियंत्रण और प्रक्रियाओं में भी सुधार कर सकते हैं टैक्सेशन न केवल कानूनी आवश्यक्ता है बलकि एक सामाजिक जिम्मेदारी भी है सही टैक्स योजना और समय पर टैक्स भुगतान से आप वित्तिय अनुशासन का पालन कर सकते हैं और कर बचत के लाभ उठा सकते हैं लाभ और हानी विवरण व्यवसाय के वित्तिय प्रदर्शन को मापने का महत्वपूर्ण उपकरण है इसे सही तरीके से तयार करके आप अपने व्यवसाय की लाभ प्रदता का सही आकलन कर सकते हैं और निवेशकों को आवश्यक जानकारी प्रदान कर सकते हैं इन सभी बिंदूओं को सही तरीके से समझना और लागू करना आपके व्यवसाय की सफलता के लिए अत्यंत आवश्यक है वित्तिय प्रबंधन के ये पहलू न केवल आपके व्यवसाय को मजबूत बनाते हैं बलकि आपको एक जिम्मेदार और सक्षम व्यवसाय भी बनाते हैं धन्यवाद